कोलकाता में ट्रेनी डॉक्टर के रेप और मर्डर केस में सुप्रीम कोर्ट में लगातार सुनवाई जारी है और सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान सबसे जो महत्वपूर्ण बिंदु था वो था विकिपीडिया से मृतका के फोटोज हटाना और नाम को हटाने का। नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। मैं हूं रेनू और आप देख रहे हैं नेटवर्क 18 का डिजिटल प्लेटफॉर्म। और आज जिस मुद्दे पर हम बात करने जा रहे हैं वो है कोलकाता मर्डर केस मामले में सुप्रीम कोर्ट में हुई सुनवाई का। दरअसल सुप्रीम कोर्ट में जो सुनवाई हो रही है उसमें सबसे महत्वपूर्ण बिंदु यही रखा गया है। बंगाल सरकार की ओर से जो, अ, पैरवी कर रहे हैं कपिल सिब्बल, उन्होंने कहा है कि जिस तरीके से फोटोज वायरल हो रहे हैं, नाम सामने आ रहा है, विकिपीडिया को बोला जाना चाहिए कि वो नाम को और उन फोटोज को तुरंत हटाए। हालांकि इसके लिए पहले भी कहा गया तो विकिपीडिया की तरफ से कहा गया कि इसके लिए सेंसर नहीं किया जा सकता है, ये पब्लिक हो चुका है। हालांकि इस पर कोर्ट ने भी सख्ती दिखाई। उनका कहना है कि विकिपीडिया से कहा जाएगा कि इसे जल्द से जल्द हटाया जाए, कोई भी इंटरनेट पर जो पीड़िता है उसका फोटो या उसका नाम सामने नहीं आना चाहिए। इसके साथ ही दूसरी तरफ बंगाल सरकार की ओर से, अ, जिस तरीके से लगातार जो डॉक्टर्स हड़ताल कर रहे हैं, कल भी पांचवी बार बुलाया गया था बैठक के लिए, पंद्रह जो, अ, डॉक्टर्स थे वो पहुंचे थे, लेकिन इस बैठक का कोई नतीजा विशेषकर नहीं निकल पाया है। कारण यह है कि जो पांच प्रमुख मांगे डॉक्टर्स कर रहे हैं उनमें से सिर्फ तीन मांगों पर ही सहमति बन पाई है, दो मांगों पर अभी तक सहमति नहीं बन पाई है और इसके चलते आज भी डॉक्टर्स की हड़ताल लगातार जारी है। आप ये देखिए कि कोलकाता मर्डर केस में लगातार सुनवाई हो रही है, बार-बार ये कहा जा रहा है डॉक्टर्स को कि वो अपने काम पर वापस लौटे क्योंकि स्वास्थ्य सेवाएं चरमरा गई हैं और उसके बावजूद जो डॉक्टर्स हैं वो मानने के लिए तैयार ही नहीं है, वो काम पर वापस जा ही नहीं रहे हैं। उनका साफ तौर पर कहना है कि जो पांच प्रमुख मांगे हैं उन्हें पूरा किया जाए और उसके बाद ही काम पर वे वापस लौटेंगे। उनकी सुरक्षा को लेकर भी उन्होंने कुछ महत्वपूर्ण मांगे रखी हैं। दूसरी तरफ आप देखिए कि जो लाइव स्ट्रीमिंग की जाती है, जो वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है सुनवाई की, इसको लेकर भी बंगाल सरकार की तरफ से पैरवी कर रहे कपिल सिब्बल का कहना है कि जो, अ, सुनवाई हो रही है, लाइव स्ट्रीमिंग हो रही है, उसके बाद उन्हें कई तरीके की धमकियां मिल रही हैं, एसिड अटैक की धमकियां मिलती हैं, रेप की धमकियां मिलती हैं और तमाम ऐसी जानलेवा धमकियों के बाद से एक डर का माहौल बना हुआ है, जिस पर सुप्रीम कोर्ट का कहना है, सीजीआई डीवाई चंद्रचूड़ ने साफ कहा कि इस पर, अ, देखा जाएगा, इसके लिए सुरक्षा मुहैया कराई जाएगी, ऐसी किसी भी तरीके की अगर, अ, धमकियां मिल रही हैं तो उस पर जांच की जाएगी। सीबीआई को साफ तौर पर कहा गया है कि जो भी तथ्य पेश किए गए हैं वो पूरे नहीं हैं और एक बार फिर से जो रिकॉर्ड्स दिए गए हैं वो यथावत नहीं है, ऐसा आरोप लगा रहे हैं मृतका के पेरेंट्स। माता-पिता का कहना है कि सही तरीके से जानकारी अभी सुप्रीम कोर्ट के सामने नहीं रखी जा रही है। एक बार फिर से जांच की बात कही गई है और पूरी विस्तृत जो रिकॉर्डिंग है वो मांगी जा रही है।
एंट्री को लेकर जिस तरीके से सवाल खड़े हो रहे थे कि जिस दिन ये पूरी घटना हुई है उस दिन जितनी एंट्रियां हुई हैं उनमें से चार एंट्रियां बहुत ही संदिग्ध हैं, उनके बारे में कोई भी जानकारी क्यों नहीं है। दूसरी बड़ी बात यह है कि जो आरोपी sanjoy roy है उसके साथ साथ अभी हाल ही में दो दिन पहले दो आरोपियों को और गिरफ्तार किया गया है, जिनमें पूर्व प्रिंसिपल भी rg kar medical college के और एक जो पुलिस अधिकारी हैं उनको भी गिरफ्तार किया कर लिया गया है। लेकिन फिर भी इस मामले में अभी जो अन्य लोगों की गिरफ्तारी की मांग डॉक्टर्स कर रहे हैं वो गिरफ्तारियां अभी तक क्यों नहीं हो पाई हैं, क्यों इतना लेट लतीफी हो रही है? सीबीआई को एक बार फिर से आ, सटीक कह दिया गया है, स्पष्ट कह दिया गया है कि आप पारदर्शिता अपनी कार्रवाई के दौरान रखें और जैसे ही कोई तथ्य मिलता है उसे तुरंत रिकॉर्ड में लें और जो वीडियो की बात की जा रही है कि सीसीटीवी कैमरे के जो वीडियोस हैं उन्हें यथावत उपलब्ध करवाए जाएं किसी भी तरीके से, जैसे भी हो सके, क्योंकि इतना बड़ा अस्पताल है, आसपास इतने रिकॉर्ड्स होते हैं, क्या कहीं भी सीसीटीवी कैमरा नहीं था जिससे ये पता चल सके कि हॉस्पिटल के आसपास कितने लोग वहां पर घूम रहे थे, उस हॉल के आसपास कितने लोग थे। और इसलिए एक बार फिर से ये साफ हो चुका है कि अभी भी फैसला आने में थोड़ा वक्त लगेगा। sanjoy roy सहित दो अन्य लोगों की गिरफ्तारी के बाद अन्य लोगों की गिरफ्तारी की जो मांग ट्रेनी डॉक्टर्स कर रहे हैं उनकी मांग को लेकर भी अभी जो बंगाल सरकार है वो विचार कर रही है, साथ ही साथ काम पर वापस जाने को लेकर भी विचार कर रही है। दो तीन जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं इस वक्त कोलकाता रेप मर्डर केस में, उनमें से कुछ भी स्पष्ट नहीं हो पा रहा है और इस वजह से अभी भी ये पूरा मुद्दा गरमाया हुआ है, क्योंकि हिंसा जिस तरीके से हुई है उसके बाद ममता सरकार की मनमानी लेट लतीफ़ी कार्रवाई को लेकर, और ये लेट लतीफ़ी क्यों हुई है इसको लेकर भी जांच की बात डॉक्टर्स कर रहे हैं, क्योंकि अगर इस पर वक्त रहते एक्शन लिया जा सकता था तो हो सकता था तुरंत जो मुख्य आरोपी हैं वो हथकंडे चढ़ जाते, वो जेल की सलाखों के पीछे होते, लेकिन जो लापरवाही की गई है और अभी भी डॉक्टर्स की सुरक्षा को लेकर कोई आ, मानक तय नहीं है, उसको लेकर भी डॉक्टर्स का लगातार ये कहना है कि जब तक उनके प्रमुख पांच मांगे पूरी नहीं होंगी तब तक काम पर वापस नहीं लौटेंगे। आज की विशेष सुनवाई का लगातार इंतजार कर रहे थे। देखना यह है कि ट्रेनी डॉक्टर्स का आगे क्या कुछ फैसला होता है और साथ ही Bengal Kolkata rape murder case में आगे क्या कुछ कोर्ट फैसला सुनाती है, इसके लिए आप लगातार देखते रहिए, लगातार देखते रहिए नेटवर्क 18। नमस्कार।